नमस्कार, मैं हूं महेश शर्मा और एक बार फिर लेकर आया हूं janta ka mood. जी हां, Rajasthan में राजनीतिक सरगर्मियां बढ़ने लगी हैं और राजनीतिक तापमान में वृद्धि होने लगी है। आगामी विधानसभा चुनाव को देखते हुए अब जनता एक राय बनाने लगी है कि उनके क्षेत्र का प्रतिनिधित्व किस प्रकार का व्यक्ति करेगा। ये जनता अपना मूड बनाने लगी है कि आखिर उसे वोट किस मुद्दों पर देना है, क्या राज्य सरकार की कार्यकुशलता, राज्य सरकार की योजनाएं या फिर केंद्र में मोदी सरकार का जो काम है उसको देखते हुए वोट करना है। इन्हीं सब चीज़ों को भांपने के लिए और जनता का मूड जांचने के लिए हम निकले हैं Rajasthan के विधानसभा क्षेत्रों में और आज हम आपको लिए चलते हैं जालौर जिले के पूर्व जो जालौर जिला था उसके रानीवाड़ा विधानसभा क्षेत्र में। तो आइए चलते हैं, जानते हैं रानीवाड़ा की जनता का मूड। इस समय हम खड़े हुए हैं रानीवाड़ा के सदर बाजार में और ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आगामी विधानसभा चुनाव में रानीवाड़ा की जनता का मूड क्या है। जो Rajasthan सरकार की जो योजनाएं हैं, जो यहाँ के एमएलए हैं, उनको लेकर यहाँ के लोग क्या सोचते हैं। भाई जी, नाम क्या है आपका?
मेरा उत्तम सिंह राव।
उत्तम भाई, एक चीज़ बताओ कि अब चुनाव आने वाले हैं तो रानीवाड़े की जनता का मूड कैसा नज़र आ रहा है आपको इस समय?
हमारा मूड ऐसा है कि बीजेपी को वापस लाना है।
अच्छा,
सरकार बीजेपी होनी चाहिए, एमएलए बीजेपी होना चाहिए।
जो यहाँ की सरकार है जो ये दावा करती है कि उन्होंने बहुत सारी योजनाएं चलाई हैं, जैसे चिरंजीवी है, पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर है, सौ यूनिट फ्री है, तो क्या उन लोगों से आप लोग संतुष्ट नहीं है?
संतुष्ट तो है हम भी, लेकिन बहुत योजना भी चलाई अशोक गहलोत जी, बहुत अच्छा भी काम भी किया।
हाँ हाँ। ये आपका नाम क्या है भैया? इरफान भाई, आप वोट वोट डालते हो इधर के ही हो रानीवाड़ा के?
हाँ, रानीवाड़ा का।
तो क्या लगता है आपको, नारायण सिंह देवल का ये दूसरा टर्म है, दूसरी बार एमएलए, उससे पहले कांग्रेस से रतन देवासी थे, तो और अभी कांग्रेस सरकार है, तो क्या लगता है आपको कांग्रेस सरकार वापस आएगी? कितना योजनाएं यहाँ पर जो विकास हुआ है रानीवाड़ा का, कितना विकास हुआ है?
महंगाई है, बेरोजगारी है, उस पर कोई ध्यान नहीं दे रहा है। जैसे कि चार सौ रुपये का गैस सिलेंडर आ रहा था, वो अब साढ़े ग्यारह सौ में मिल रहा है। बिजली का कटौती, डेली का बिजली कटआउट होती है, छः छः घंटे आठ आठ घंटे, बिजली का कोई मतलब ही नहीं है। सौ यूनिट सौ यूनिट फ्री कर दिया, सरकार बोल रही है कि सौ यूनिट फ्री कर लिया, आप सौ यूनिट फ्री क्यों कर रहे हो? इससे अच्छा है कि आप सौ यूनिट का बिल लो, पर आप बिजली टाइम टू टाइम दो। डेली का कम से कम छः से आठ घंटा बिजली का कटआउट होता है पर डे का।
नाम क्या है आपका?
मेरा नाम अणदाराम देवास।
अच्छा, एक चीज़ बताइए, आप वोट वोट तो डालते हो ना?
जी सर।
यहाँ पे दो बार से भाजपा के विधायक है, बीजेपी के हैं, तो कितने संतुष्ट हो आप उनके काम से?
सर ऐसा है कि काम तो होता है पर लेकिन कर का सरकार आगे कांग्रेस की है तो उनका काम कम होता है और रतन देवासी ज़्यादा करते हैं सर काम।
रतन देवा से ज़्यादा करते। तो क्या लगता है आपको कि इस बार सरकार की जो योजना है वापस आएगी सरकार या कोई बदलाव के चांस है?
आ सकती है सर, रतन देवासी को टिकट देंगी तो आ सकती है।
भैया नाम क्या है आपका?
मेरा नाम है हितेश कुमार।
हितेश, पहले वोट डाला आपने कभी?
हाँ फर्स्ट बार डाला था मैंने आर डी सर को।
पिछली बार?
हाँ सर।
अच्छा, तो क्या उस समय की सोच और आज की सोच में क्या अंतर है?
हाँ।
मतलब क्या चीज़ देखते हो आप? तो समझदार हो गए, पहले जब डाला था और अब में जो पाँच साल का अंतर है तो सोच बदली होगी कुछ, अब क्या सोच के वोट डालते हो?
यूँ है कि सर डेवलपमेंट दिखाई दिया हमें, पहले से भी बहुत बेहतर है कांग्रेस के होते हुए। तो सर
अच्छा, एक सब कहते हैं डेवलपमेंट हुआ नहीं हुआ, तो डेवलपमेंट का पैमाना क्या है? सरकार की योजनाएं है, फ्री स्कीम जो चला रही है, फ्री स्कीम चलनी चाहिए?
फ्री स्कीम चलनी चाहिए, जिसके पास पैसा नहीं है उसके लिए बच जाएंगे सर। चिरंजीवी योजना बहुत एक अच्छी योजना है।
तो भैया नाम क्या है आपका?
गिरीश कुमार।
गिरीश, एक चीज़ बताओ कि वोट वोट डालते हो तो कितने साल से डाल रहे हो, कितनी बार डाला है वोट?
हाँ डालते हैं ना। अभी अभी मेरा वोटिंग कार्ड बना है।
अभी बना है?
हाँ अभी बना है।
अच्छा, पहली बार वोट डालोगे मतलब।
हाँ।
तो जब वोट डालने जाओगे तो क्या सोच होगी तुम्हारी कि मुझे किस तरह का वोट डालना है, किस व्यक्ति को वोट डालना है, कौन सी योजना को देख में देख के हुए वोट डालना है?
जो गांव में कानून अच्छा लगता है ना, आर डी सर को हम तो वोट देते हैं, उनको ही देंगे।
आरडी मतलब रतन देवासी।
हाँ रजनी जी देवासी को वोट देते हैं, उनको ही देंगे।
अच्छा, कारण क्या है उनको देने का?
बस उनका जो जो सुविधा गांव की सुविधा है वो भी थोड़ा अच्छा है, लाइट की सुविधा है वो भी थोड़ा ठीक है गाँव।
वो तो दो बार से तो एमएलए नहीं है।
नहीं वो अभी नहीं है, मगर उनको जिताने के लिए हम साथ में खड़े हैं, प्रचार भी कर रहे हैं, करेंगे और भी आगे भी करेंगे।
तो सरकार की जो योजना है, चाहे चिरंजीवी योजना हो, चाहे पाँच सौ रुपये में सिलेंडर हो, या फिर यूँ कहें कि सौ यूनिट फ्री वाली चीज़ हो, अभी फिर ये युवाओं के लिए और ये Rajasthan मिशन जो 2030 लॉन्च किया है वो चीज़ हो, युवाओं के लिए जो भर्तियां निकाल रहे हैं, तो उनसे युवा संतुष्ट है या नहीं है? जो आप लोग बैठते होंगे, ग्रुप में बैठते होंगे, शाम को चौपाल लगाते होंगे, तो वहाँ पर चर्चा होती है इस चीज़ की?
हाँ होती है, उसमें भी सरसा तो होती है। देखो इसमें गेहूँ मिलते हैं, वो भी फ्री वाले अभी हो गए हैं, फ्री में मिलता है राशन। जो अभी वो मोबाइल आने वाले थे वो भी अभी कोई गांव में तो मिला नहीं है, मगर बात चल रही है, अभी मिलेंगे आगे, वो भी है।
तो क्या लगता है आपको सरकार रिपीट होनी चाहिए?
सरकार रिपीट होने चाहिए।
अच्छा, और मुख्यमंत्री का काम कैसा लग रहा है?
मुख्यमंत्री का थोड़ा अच्छा लग रहा है अभी।
हाँ हाँ।
हाँ वो ठीक है।
और यदि सामने मोदी जी आए कि मोदी जी प्रचार करने आए, वो कहें कि अब भाजपा को ही दो, फिर क्या करोगे?
नहीं वो देखो मोदी जी आए कि कोई भी आए, वो उनसे हमको कोई मतलब नहीं है। हमको रानीवाड़ा में जो आर डी सर सही है वही सही है हमको तो।
अच्छा, ये इनको तो केवल आरडी सर चाहिए।
हाँ।
आरडी सर का मतलब है कि रतन देवासी, क्योंकि वो यहाँ पर एक बार यहाँ पर विधायक भी रहे थे और संसदीय सचिव के पद पर भी वो रहे थे। नाम क्या है आपका?
मेरा नाम भीखी बेन प्रजापति।
अच्छा, एक चीज़ बताइए, वोट डालने वाले हैं, नवंबर में डालेंगे, वोट डालेंगे, चुनाव होंगे, तो क्या लगता है आपको सरकार की योजनाएं आप तक पहुंच रही हैं?
सरकार की योजनाएं जो जैसे फ्री इलाज है, पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर है, सौ यूनिट फ्री है, ये सब आप तक पहुंच रही है?
हमारे पास कुछ नहीं आया, सिलेंडर मिला नहीं है।
अच्छा,
पेंस इसके पापा गुजर गए, चौदह साल हो गए, पेंसिल आती है सर, पेंसिल
पेंशन तो आती है और बहुत सारी योजनाएं जो।
अभी एक मोबाइल मिला है, सही कहते हैं हम तो।
अच्छा, मोबाइल मिल गया, कौन सा मोबाइल मिला आपको? अच्छा, इनको मोबाइल की एक योजना है, मोबाइल तो फ्री मोबाइल जो स्मार्टफोन योजना है। तो नारायण सिंह जी आपके एमएलए हैं, ये पिछले दस साल हो जाएंगे उनको, तो उनका कामकाज कैसा है?
हमारे इधर तो कुछ किया नहीं नारायण सिंह जी। हमने तो भजन वाली ने चप्पल तज दिए थे कि नारायण सिंह जी जीत जाएंगे ना, तो चप्पल भी छोड़ दिया था नारायण सिंह जी, उसके बाद यहाँ आए ही नहीं। हम सही कहते हैं बिल्कुल।
युवा परिवर्तन की लहर ला सकते हैं। वैसा नाम क्या है आपका?
दिलीप सिंह।
दिलीप भाई, एक चीज़ बताइए, क्योंकि चुनाव आने वाले हैं, युवा बढ़ चढ़ के काम ले रहे हैं, सरकार भी बहुत सारी योजनाएं दे रही हैं, फ्री में भी दे रही हैं, सौ यूनिट फ्री, पाँच सौ का सिलेंडर है, अभी स्मार्टफोन फ्री दे दिए महिलाओं को, तो क्या लगता है ये सब जो फ्री वाली है या वो योजनाएं कारगर होती हैं चुनाव जीतने के लिए?
नहीं, इतना तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, मेरे को युवा चेहरा चाहिए रानीवाड़ा में बस।
रानीवाड़ा में। तो क्या लगता है आपको, जो पिछले दस साल से यहाँ पे नारायण सिंह जी देवल जो काम कर रहे हैं, तो वो उनसे संतुष्ट नहीं है, बदलाव क्यों चाहिए?
बस युवा चाहिए हमको तो बस।
भाई साहब, नाम क्या है आपका?
मलुकाराम जी।
अच्छा, आप रानीवाड़ा के रहने वाले हैं?
नहीं, प्रॉपर।
विधानसभा तो रानीवाड़ा है, तो क्या लगता है आपको पिछले दस साल में नारायण सिंह देवल का काम कैसे हो?
हाँ, विधानसभा रानी। हाँ, अच्छा लगता है, बरोबर काम कर रही है।
तो अब जो चुनाव आने वाले हैं, मान लो उनको टिकट दिया, तो क्या लगता है आपको जनता वापस लाएगी उनको?
हाँ, लाएगी जी।
ऐसी कारण क्या है, क्या खूबियां हैं उनमें?
वो काम करवाते हैं, सब काम करवाते हैं, सब विजिट लेते हैं, हर एक कोई भी काम जो जनता का सुनते हैं, काम सुनते हैं, जनता का बात सुनते हैं। हाँ
मतलब जनता के लिए आसानी से उपलब्ध हैं।
हैं, आसानी से उपलब्ध है।
नहीं, इस बार जैसे कांग्रेस की सरकार थी, अगर डेवलपमेंट कहें तो इस अगर पाँच साल में हुआ है तो कांग्रेस की सरकार नहीं करवाया होगा। क्रेडिट किन को जाना चाहिए, भाजपा के विधायक को या कांग्रेस की सरकार?
भाजपा के विधायक जो जाना चाहिए।
अच्छा, बहुत सारी जगह ऐसा होता है सामान्यतः कि भाजपा का विधायक का कांग्रेस की सरकार को, मतलब अपोजिट दलों की, तो उसमें विकास नहीं होता। तो आप मानते हैं इस बार विकास हुआ है?
नहीं हुआ, नहीं हुआ,
नहीं हुआ। अच्छा, जो बहुत सारी योजनाएं फ्री योजनाएं हैं भाई साहब, तो उन फ्री योजनाएं जैसे सौ यूनिट फ्री है या पाँच सौ रुपये का सिलेंडर है गरीबों के लिए, या चिरंजीवी योजना है, तो क्या लगता है ये सब जो वोट डालने जाओगे आप उस समय वोटर की मानसिकता को चेंज करेंगे?
हाँ, वो तो करेंगे, जैसे फ्री तो किया है लेकिन लाइट आती नहीं है। पहले छः सात घंटे चलती थी, अभी तो उसमें भी तीन साढ़े तीन घंटा कर दिया। तो किसानों को मेन विद्युत की ज़रूरत रहती है, वो फ्री करके मतलब ही नहीं है, लाइट पूर्ण होती नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म।
हाँ,
अच्छा, और जो ये किया कि चिरंजीवी योजना फ्री जो इलाज की योजना है, उसका फ़ायदा पहुंचा है लोगों को?
नहीं पहुंचा,
वो हमारे इधर तो किसी को पहुंचा नहीं है और किसी को पहुंचा रहेगा तो पता नहीं है।
आपकी तरफ पहुंचा?
नहीं पहुंचा, कुछ नहीं पहुंचा। सिलेंडर 500 में किया लेकिन 1100 भर के आते हैं और जो कि बोलते खाते में आएगा, खाते में भी पैसा नहीं आता है। हाँ।
वैसा क्या आप क्योंकि व्यापारी हैं तो आपको लगता है कि जो राज्य सरकार है उसने प्रत्यक्ष रूप से व्यापारियों के लिए कुछ काम किया है?
Rajasthan सरकार में अशोक जी ने कुछ काम तो किया ही है और नारायण सिंह जी भी हमारे यहाँ पे एमएलए है जीते हुए, वो सीधे साधे हैं, काम भी करते हैं, लेकिन विपक्ष की सरकार होने के कारण से उनका काम थोड़ा कम हुआ। रतन जी ने भी काम किया है, ऐसी बात नहीं नहीं किया, लेकिन यहाँ पे जो सांचौर जिला बना है ना, उससे विरोध बहुत ज़्यादा है। इस कारण से दोनों कांग्रेस और बीजेपी की अभी जो वोटर्स है वो असमंजस में किसको देंगे कोई पता नहीं।
अच्छा, एक चीज़ बताइए कि क्योंकि जब लोकसभा के चुनाव होते हैं तो प्रधानमंत्री का चेहरा ध्यान में रहता है और सांसद के काम ध्यान में रहता है, और जब विधानसभा का क्योंकि इलेक्शन है तो मुख्यमंत्री का चेहरा, मुख्यमंत्री का काम, मुख्यमंत्री की योजनाएं, ये सब का ध्यान में होती है। तो इस बार उन सबको देखते हुए रानीवाड़ा के जो शिक्षित वर्ग, पहले की बात करूं क्योंकि यहाँ सब हम शिक्षित हैं, तो उनका मूड क्या नज़र आ रहा है? क्योंकि आपकी दुकान पे बहुत सारे लोग आते हैं, चर्चा होती होगी, विरोध भी जैसा आप कह रहे हैं हो रहा है यहाँ पर सांचौर को जिला बनाने का, सांचौर में शामिल होने का, तो जनता का मूड कहाँ जा सकता
अब कर्मचारियों का काम तो किया है इसने, बहुत सारी भर्ती भी की अशोक गहलोत ने, बहुत सारे लोगों को फ़ायदा भी दिया, कर्मचारियों को पेंशनर का फ़ायदा दिया, तो कर्मचारी तो सिक्सटी परसेंट खुश है ही है, इसमें तो कोई दो राय नहीं, अशोक जी के पक्ष में है। अब रहा सवाल वोट देने का, अब कर्मचारी उस टाइम क्या करते हैं।
है? अभी कुछ युवाओं ने कहा कि रतन देवासी यदि वापस आ जाएंगे तो कांग्रेस आ सकती है, आपको क्या लगता है?
सर अभी फिफ्टी फिफ्टी है, कांटे की टक्कर है, कुछ नहीं कह सकते। रतन जी भी कमज़ोर नहीं है और नारायण सिंह जी भी कमज़ोर नहीं है, फिफ्टी फिफ्टी है सर मामला।
फिफ्टी फिफ्टी है ना, सरकार आने के चांस फिफ्टी फिफ्टी है या?
जी सर, फिफ्टी फिफ्टी सर बिल्कुल।
अच्छा, यदि बीजेपी किसी को चेहरा डिक्लेयर कर दे फिर?
बीजेपी यदि शहरा डिक्लेयर कर दे तो शहर पे सर फर्क पड़ेगा। यहाँ सर थोड़ा क्या है, जातिवादी माहौल भी है, जिस जाति का टिकट मिलता है उस जाति की तरफ उस जाति का ढलान होता है। तो बड़ी बड़ी यहाँ दो जातियाँ बड़ी जातियाँ हैं, उन जातियों की तरफ जो उन जातियों का रुझान ज़्यादा रहता है, न कि पार्टी की तरफ।
जो सरकारी ये फ्री की योजना लाई थी, ये फ्री वो फ्री, ये फ्री वो फ्री, ये गरीबों के लिए, इस पर्टिकुलर जाति के लिए, या पर्टिकुलर समाज के लिए, इतने सारे बोर्ड बना दिए, तो ये आपको नहीं लगता कि जातियों को, वर्गों को, समाज को बांटने का काम जैसा हो रहा है?
नहीं सर, इस बार अशोक जी ने सर बिल्कुल ये मारवाड़ के गांधी कहें तो इसमें अतिशयोक्ति नहीं होगी सर। उन्होंने हर वर्ग, हर जाति वर्ग का ध्यान रखा है और हर वर्ग को खुश करने की कोशिश की है। लेकिन सर कई बार क्या होता है, ज़्यादातर स्कीमें ना धरातल पे वो पनप नहीं पाती है। बाकी इनकी स्कीम अच्छी है, लोग भी संतुष्टि है। वैसे तो ज़्यादा ये नहीं कह सकते कि नाराज़, इसलिए सर बोल रहे हैं कि इस बार फिफ्टी फिफ्टी कांटे की टक्कर है।
दस साल से नारायण सिंह देवल है, उनके काम को आप कितने नंबर दोगे? दस में से?
उनके काम उनके काम को तो सर अभी दस में से नंबर तो सर अभी जो काम वो करवाया वो सब जनता जानती है। अच्छा भी किया करवाया है बहुत, उनके हिसाब से तो उन्होंने अच्छा करवाया है काम तो।
लेकिन अभी सर परिवर्तन की ज़रूरत तो है रानीवाड़ा में थोड़ा।
अच्छा, रानीवाड़ा में जरूरत है या प्रदेश में परिवर्तन हो सकता है?
जी सर, हो सकता है, क्योंकि दो बार से बीजेपी है जीत रही है यहाँ पर। अगर सर कांग्रेस पार्टी अगर अपने उम्मीदवारों में थोड़ा चेंज करे, क्योंकि दो बार बीजेपी रह चुकी है, कांग्रेस पार्टी अपने उम्मीदवारों में चेंज करें, युवा चेहरों में, जैसे भरत जी सराधना है, अगर उनको टिकट दे कांग्रेस पार्टी तो कांग्रेस पार्टी जीत सकती है, निश्चित तौर पे जीत सकती है कांग्रेस पार्टी।
वैसा नाम क्या है आपका?
गौतम जोशी रानीवाड़ा।
अच्छा भाई, एक चीज़ बताओ, आप थोड़े से एक्टिव, पॉलिटिकल एक्टिव भी लग रहे हो, क्या लगता है या पिछले दस साल से नारायण सिंह जी का काम, इस पाँच साल में गहलोत सरकार का काम, गहलोत सरकार की योजना है, तो रानीवाड़ा की जनता का मूड, क्योंकि अब ज़्यादा समय नहीं है चुनाव में, क्या बनता हुआ दिखाई दे रहा है?
रानीवाड़ा के जनता का मूड तो फिलहाल तो बरसों से देखते आए हैं कि एक बार फिर से सरकार बदलनी चाहिए।
विधानसभा चुनाव को लेकर हम इस समय नाप रहे हैं कि रानीवाड़ा में कितनी तपिश है, पॉलिटिकल कितनी तपिश है, यहाँ की जनता क्या चाहती है, जनता का मूड क्या चाहती है। जो सरकार की योजनाएं हैं, जैसे फ्री मेडिकल की है या महिलाओं के लिए स्मार्टफोन है, वो सब मिली है आप लोगों को?
हाँ, हमारी मम्मी ने मिला है।
क्या मिला है? फ़ोन मिल गया?
हाँ, फोन मिला है।
वैसा नाम क्या है आपका?
दीपाराम।
अच्छा दीपाराम जी, एक चीज़ बताओ कि इस समय रानीवाड़ा के लोग क्या सोचते हैं कि जो चुनाव आ रहे हैं उनमें किसानों की योजनाओं के लिए, सरकार की जो फ्री की योजना है, उन सब के लिए क्या सोच रखते हैं?
ये किसानों की योजना के लिए तो ठीक है, लेकिन किसानों के लिए आज पानी की समस्या है, ये बारिश नहीं आ रहा है, लाइट की समस्या है, इसमें कोई संभालने वाले नहीं है, मेन बात यही है।
नहीं तो अब तो सौ यूनिट फ्री कर दी किसानों के लिए, बहुत सारी योजनाएं, कृषकों के लिए बहुत सारी योजनाएं, फ्री कनेक्शन की बात है, सारी चीज़ें, इसके बावजूद क्यों योजनाएं आप तक नहीं पहुंच रही?
फ्री कनेक्शन में तो माल नहीं मिल रहा है तो फ्री में क्या काम का फिर? लाइट मिल ही नहीं रही है तो फ्री में तो पैसा लेकर के दे तो उनकी उसको टाइम से लाइट तो मिले ना।
क्या लगता है कि सरकारी योजना है ये, मतलब जूते आप जो बना रहे हो, ये सरकार की योजना लेने के लिए, फ़ायदा लेने के लिए घिस जाती हैं या मिल जाती हैं इस टाइम पे?
खिंच जाती है जूती तो।
जूतियाँ घिस जाती हैं फिर भी नहीं।
हमारे जूती को कदर नहीं है, ग्राहक के जूती का कोई भाव नहीं है। अब मजदूरी कितने करते हैं, इतना भाव नहीं आता है जूती का। चमड़े में कोई फ़ायदा नहीं मिलता हमको,
मेरे कहने का मतलब है कि जूती घिसने का मतलब है कि एक तो ऑफिस का चक्कर लगाते रहो फिर भी योजनाओं का लाभ नहीं मिले, ऐसा स्थिति है।
नहीं है,
आप जो बनाते हो चर्मकार जिनको कहते हैं, उनके लिए सरकार कोई बोर्ड वोर्ड बनाती है तो उनका बोर्ड का कोई फ़ायदा मिलता है आप लोगों को?
कोई फ़ायदा नहीं मिलता हमको जूती का।
तो इस बार क्या लगता है आपको, जो यहाँ की जनता है रानीवाड़ा की, वो उसका मूड क्या नज़र आ रहा है कि नारायण सिंह देवल है या कांग्रेस के लोग वापस आएंगे या मुख्यमंत्री गहलोत की सरकार रिपीट होगी या मोदी जी का कुछ प्रभाव पड़ेगा?
मेरे हिसाब से कांग्रेस सरकार आएगी लगभग तो।
चुनाव होने वाले हैं, तो ये युवाओं का मूड क्या लग रहा है इस बार जो चुनाव में जाएंगे, तो जनता का मूड, युवाओं का मूड क्या लग रहा है?
हम्म हम्म। बिल्कुल सर, युवा जो है अभी यहाँ पर जैसे मान लीजिए लगातार दो टाइम से बीजेपी है, लेकिन इस बार बदलाव की ओर संकेत है। युवा जो है बदलाव चाहते हैं। अगर मान लीजिए कोई भी पार्टी अगर युवा को चुनेगी तो hundred and one percent changes होगा यहाँ पर। पिछले दस साल से यहाँ पर कोई विशेष काम हुए नहीं है। नगर पालिका भी कांग्रेस सरकार ने बनाई है, लेकिन आप अगर इसको और आप अगर महाराणा प्रताप चौक से लेकर डेयरी तक का सफ़र करेंगे तो आपको खुद को पता चल जाएगा कि यहाँ पर काम कितना हुआ है। पिछले टू टाइम से बीजेपी के विनिंग एमएलए हैं, लेकिन जो यहाँ के लोगों को जो काम चाहिए थे, जिस प्रकार से यहाँ पर ज़्यादा काम हो सकते थे, ऐसा कुछ है नहीं यहाँ।
राज्य में क्या बदलाव के संकेत हैं या रिपीट होने के संकेत?
नहीं नहीं, गहलोत सरकार ने सर जो योजनाएं बनाई हैं, जो मतलब पांच मुख्यतः जो योजनाएं थी इनकी, ओपीएस है, चिरंजीवी है, महंगाई राहत कैंप है, ऐसी योजनाएं पूरे संपूर्ण भारत में किसी भी राज्य में ऐसी योजनाएं नहीं है जैसी गहलोत सरकार ने बनाई है, लेकिन उनका प्रचार प्रसार ज़्यादा से ज़्यादा हो। अदरवाइज
अभी हमने कई लोगों से बात की, उन्होंने कहा कि उनके पास इलाज, फ्री इलाज की सुविधा नहीं पहुंची है, फ्री स्मार्ट पहुंच नहीं पहुंची, तो फिर ये चीज़ तो नेगेटिव चली जाती
दो तीन महीने में थोड़ा तो प्रोसेस में टाइम लगता है। अभी जैसे चिरंजीव योजना के अंतर्गत जो हॉस्पिटल वगैरह चिन्हित हुए हैं, उनको कार्यशैली और कार्यप्रणाली को थोड़ा सा टाइम लगेगा कि दो तीन महीने में वो सुचारू ढंग से चालू हो जाए।
है। चलिए, लेकिन आपको लगता है यहाँ कुछ बदलाव होने की संभावना है?
बदलाव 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 बिल्कुल।
चलिए भाई जी, नाम क्या है आपका?
मेरा नाम सोनाराम जी।
सोना राम जी, कहाँ के रहने वाला हूँ?
थॉमसिन।
रानीवाड़ा विधानसभा क्षेत्र।
हाँ।
तो पिछले जो दस साल हो जाएंगे नारायण सिंह जी को यहाँ पर विधायक, ठीक है, उससे पहले रतन जी थे और उससे पहले भी बीजेपी की सरकार के लोग थे यहाँ पे। तो क्या लगता है इस बार जनता और आप लोगों ने क्या मूड बनाया है कि किसको इस बार सरकार लानी है, किसको विधायक बनाना है?
भाई कांग्रेस सरकार आई है।
इस समय विधानसभा चुनाव को लेकर एक चाय की चौपाल पे हम हैं और कहते हैं कि इस समय मुकाबला चाय वाले और जादूगर के बीच में है। तो चाय वाला चाय के रंगत से लोगों को प्रभावित कर पाएगा या जादूगर अपनी योजनाओं से जादू चला पाएगा? इन्हीं लोगों से बात कर लेते हैं। बाबूजी, नाम क्या है आपका?
केवल चंद।
तो क्या लगता है बाबूजी कि इस समय जो चुनाव होने वाला है विधानसभा चुनाव, तो सरकार की योजनाएं या प्रधानमंत्री मोदी या फिर यहाँ का जो वर्तमान एमएलए है उनके कामकाज कैसे देखे जाएंगे?
वर्तमान एमएलए ने अभी तक तो कोई काम हुआ नहीं है और कांग्रेस सरकार अच्छी है।
हम्म, हम्म, हम्म। और मोदी जी आए मान लो यहाँ प्रचार करने, तो फिर ये मनस्थिति बदलेगी क्या?
मेरे ख्याल से तो नहीं बदलेगी, नहीं बदलेगी।
नहीं बदलेगी। तो क्या लगता है बाबूजी आपको? पहले तो शुभ नाम बताइए आपका।
हाँ जी, परखाराम जी।
प्रकाश राम जी, एक चीज़ बताइए कि जो सरकार की योजना है, बहुत सारी योजना है, सीनियर सिटीजन के लिए भी हैं, युवाओं के लिए भी हैं, महिलाओं के लिए भी हैं, फ्री स्कीम भी हैं, हर वर्ग के लिए बहुत सारे बोर्ड भी बना दिए, मुझे भी उनके नाम याद नहीं होंगे। तो क्या लगता है आपको ये सब अगली बार वापस रिपीट करने में सहायक हैं?
अब क्या बीजेपी की सरकार बनेगी हंड्रेड परसेंट।
अच्छा, कारण क्या लगता है आपको ये जो इतनी सारी योजनाएं जो मैं कह रहा हूँ कि फ्री में दे रहे हैं आपको, पाँच सौ रुपये का सिलेंडर दे रहे हैं, फ्री में स्मार्टफोन दे रहे हैं।
जी हाँ। कारण सिर्फ साहब कहने मात्र से हर एक आदमी को थोड़ी लाभ मिलता है इसका। ठीक है, सौ में से कोई एक आध को मिल गया, लेकिन 99 परसेंट बिल्कुल हर एक को लाभ नहीं मिलता है।
वकील साहब, क्या लगता है आपको, बहुत सारे लोग आपसे आके टकराते होंगे क्योंकि एक ऐसी जमात है वकीलों की जिसमें पॉलिटिकल अवेयरनेस ज़बरदस्त है, तो आपको क्या लगता है इस समय क्या चाहता है युवा और अन्य वर्ग?
यहाँ के युवा युवाओं के लिए सर शिक्षा का कॉलेज माध्यम इस बार इस सरकार ने किया है, लेकिन कॉलेज की ज़मीन का लेकर दो पक्षों के विवाद में यहाँ की जो जहाँ उपयुक्त ज़मीन थी उस ज़मीन के बजाय इन्होंने यहाँ सात किलोमीटर दूर ले गए हैं सर। तो इसकी एक समस्या है। बाकी विधायक जी का काम, नारायण सिंह जी का पिछले दस साल में हम तो उनसे संतुष्ट हैं, उन्होंने हर वर्ग को छुआ है, लेकिन किसान मूल रूप से किसान थोड़े पिछड़ रहे हैं। किसानों के लिए लाइट समय पे नहीं मिल रही है, अभी धरने भी चल रहे हैं और किसानों की जो उपज होती है उसकी मंडी है तो मंडी भी यहाँ से सात किलोमीटर दूर जालडा चली गई है, तो उसका वो लाभ नहीं ले पाते हैं। गुजरात की मंडियों में जाते हैं, वहाँ उनको उचित मूल्य नहीं मिल पाता है। यहाँ वेयर हाउस है, टमाटर की खेती होती है, मूंगफली की खेती होती है, तो उनके बेचने के लिए खरीदार उपलब्ध नहीं है कम। तो ये हमारी समस्या है। ये हमारे आने वाले जो विधायक उम्मीदवार होंगे भाजपा से और कांग्रेस से, उनसे हमारी पब्लिक की यहाँ की डिमांड रहेगी। हमारे यहाँ पे अभी जो नया ज़िला बना है हुक्म, तो उस ज़िले में रानीवाड़ा को सम्मिलित किया गया है। तो कुछ लोग, कुछ पार्टी, कुछ पक्ष विरोध कर रही हैं, लेकिन राज्य सरकार की जो मंशा थी कि छोटे छोटे ज़िले होंगे तो क्षेत्र का विकास अच्छे तरीके से होगा, तो उसमें हमारी जो कोर्ट है, जुडिशल कोर्ट है, तो उसमें सांचौर जिला होने के बाद हमारी भी एक मांग है अधिवक्ता ग्रुप की ओर से कि भीनमाल के बाद, भीनमाल हमारा डीजी कोर्ट लगता था, अब नया कोर्ट यहाँ बनेगा तो हम चाहते हैं कि यहाँ का जो हमारा कोर्ट है वो अपग्रेड हो, एसीजेएम बने और एडीजे कोर्ट का लाभ हमें रानीवाड़ा क्षेत्र की जनता के लिए दिया जाए।
इस चुनाव में क्या रहने वाला है, निष्पक्ष रूप से आप बताएं कि योजनाएं, फ्री योजनाएं, मुख्यमंत्री का चेहरा, यहाँ के लोकल एमएलए का काम, या जो कैंडिडेट कांग्रेस का आएगा वो, क्या चीज़ लोग अपनी जब वोट डालने जाते हैं तो उनके विचारों में जाओ।
अभी Rajasthan में मुख्यमंत्री जी द्वारा बहुत अच्छी स्कीमें चल रही है, उस स्कीमों का लाभ लोगों को मिल रहा है, उससे वो खुश भी है, परंतु जो धरातल पे काम होना चाहिए वो नहीं हो रहा है। बिजली, शिक्षा, सड़क, ये सब चीज़ों को लेकर हमारा रानीवाड़ा बहुत पीछे है। रानीवाड़ा क्या पूरा जालोर जिला पीछे है। बीजेपी ने भी राज किया है, कांग्रेस ने भी राज किया है, परंतु धरातल पे अभी तक कोई काम नहीं हुआ है।
एज ए मतदाता हमारा मूड तो कांग्रेस की ओर ही है। हम्म।
कारण क्या है इस चीज़ का?
कारण कि लोगों को अच्छी फैसिलिटी दी है, सड़कें भी ये लोग कह रहे नहीं, बाकी अभी तो काम खूब चल रहा है, सड़कों का भी खूब काम चल रहा है। पानी के मामले में रानीवाड़ा आत्मनिर्भर हो गया है। लाइट तो जैसे ही हुए कोई हो सकता है तो पानी बिजली तो होते रहती है, वो तो हर राज्य में होना है, वो तो किसी के हाथ में तो है ही नहीं। लाइट तो बारिश आ गई खंभे उखड़ गए तो क्या करे सरकार, क्या करे अपन, हम भी क्या कर सकते हैं उसमें।
आप भी यूथ हैं, आपकी क्या राय है इस बार जनता का जो रानीवाड़ा के इतने सारे हमने आपने भी बात सुनी इन लोगों की, तो कुछ ऐसा नहीं लगता कि फिफ्टी फिफ्टी है अभी कि किसको चुनना है? कुछ कहते हैं कि सरकार अच्छी है।
लेकिन यहाँ पर बदलाव चाहते हैं। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि नारायण सिंह जी को बदलना चाहिए, गहलोत सरकार अच्छी है। आपकी क्या सोच है?
सर मैं जैसे देख रहा हूँ यहाँ पे उस हिसाब से तो यहाँ पे युवा नेता चाहिए, क्योंकि अभी नारायण सिंह जी भी यहाँ पे हैं, ठीक है ना, रतन जी भी अच्छा काम कर रहे हैं, ठीक है ना, दौड़ दौड़ के सब अपने अपने राजनीति के लिए कर रहे हैं, ठीक है ना। मेन नारायण सिंह जी यहाँ पे रहे हैं पर इनका अभी काम दिखने में नहीं आ रहा है। एक तो सड़कों की व्यवस्था नहीं है, ठीक है ना, अपने गुजरात सटीक पास में ही है पर यहाँ तो भी अभी तक सड़कों का व्यवस्था बराबर नहीं हुई, ठीक है। और एक यहाँ अपने रानीवाड़ा में पानी की बहुत समस्या चल रही है, नटों के डेरे से पूरा सांचौर फाटक तक इतना पानी जा रहा है, पूरा हम भी परेशान हो रहे हैं क्योंकि हम पूरे दिन यहाँ काम करते, दुकान लेके बैठे हैं, इतना तो मैंने परेशान कभी नहीं हुआ।
क्या लगता है आपको, बदलाव चाहिए, सरकार चाहिए, यही सरकार चाहिए या कुछ और?
अपने आपने वार्ता शुरू करने से पहले कहा था कि चाय वाला या जादूगर, तो मोदी जी का स्लोगन है कि स्थानीय को महत्व मिलना चाहिए। तो मैं Rajasthan का निवासी हूँ, तो मैं अशोक जी के फेवर में ही बात करूँगा, क्योंकि अशोक जी ने
लेकिन भाई साहब जो भी मुख्यमंत्री बनेगा वो तो यहाँ का ही होगा।
सुनो सुनो अशोक जी ने आज ऐसा कोई वर्ग नहीं है जिसके बारे में ध्यान नहीं दिया और कुछ काम नहीं किया। महिला देख लो, एडवोकेट्स देख लो, एडवोकेट्स बिल पास किया। मैं एडवोकेट्स हूँ और मैं उनकी इस काम की प्रशंसा करूँगा। और रही बात यहाँ के स्थानीय विधायक की, अगर स्थानीय विधायक अपनी बात विधानसभा में प्रखरता से रखते तो ये जिला सांचौर नहीं जाता, रानीवाड़ा होता। और श्रीमान हमारे सीनियर बॉस ने कहा यहाँ एडीजे कोर्ट नहीं खुलती, यहाँ डीजे कोर्ट खुलती और पांच और कोर्ट खुलती, स्पेशल कोर्ट। अगर यहाँ का विधायक माननीय नारायण सिंह देवल प्रखरता से अपनी बात विधानसभा में रखते।
ये janta ka mood है और जब हम बात करने यहाँ है तो न हमें पता है ये कांग्रेस से है, ये बीजेपी से है, या आम पार्टी से है, या इनका बैकग्राउंड क्या है। और हमने कोशिश ये की है कि जनता का मूड निष्पक्ष रूप से भांपा जाए और अगर अनुमान लगाएं तो ये निकल के सामने आता है कि कुछ 50-50% जैसी अभी स्थिति है। जब टिकट डिक्लेयर होंगे तब कुछ स्थिति होगी और जब मतदान देने जाएंगे तो ईवीएम में किसका भाग्य बंद करते हैं ये तो फिर दिसंबर में ही पता लगेगा। तब तक के लिए नमस्कार।